ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं रिकॉर्डिंग 16 अक्टूबर की। यहाँ परमपिता परमात्मा कहते हैं कि आप सदा जब खुश रहते हैं तो happiness के माध्यम से आप हमेशा अपने हेल्थ, वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी को आप ठीक रख सकते हैं। Conditions apply. Happiness अब क्या है ये एग्जैक्टली और डीपली हम समझें। What do you mean by happiness? किस प्रकार की happiness? तो परमात्मा कहते हैं सेवा का प्रत्यक्ष फल खाने खाते एवरहेल्दी, एवर वेल्दी and हैपी रहने वाले सदा खुशहाल भवा। जैसे साकार दुनिया में कहते हैं कि ताज़ा फल खाओ तो तंदुरुस्त रहेंगे, फ्रूट एक आप ले लें। हेल्दी रहने का साधन फल बताते हैं। और आप बच्चे तो हर सेकंड प्रत्यक्ष फल खाते खाने वाले हो। मतलब ये प्रत्यक्ष फल कौन सा है? ये फल है आपके कर्मों का फल, आप जिस प्रकार के कर्म कर रहे हैं। परमात्मा कहते हैं कि अगर आप मेडिटेशन करते हैं, अगर आप मुझे याद करते हैं, मेरी इबादत करते हैं, मेरे ध्यान में बैठते हैं, तो जब आपके पास शांति आती तो आपके पास वो शांति आकर पूरे जगत में फैलती है, एक एक कण में फैलती है, एक एक चीज़ में फैलती है और आपके पूरे घर की ऑरा चेंज हो जाती है। सिर्फ आपकी नहीं, आपके पूरे घर की ऑरा, आपके नेबर्स की भी ऑरा चेंज हो जाती है। उससे उनको भी महसूस होता है, लेकिन उसके अंदर बहुत प्रेम भाव, बहुत प्योरिटी और बिल्कुल कम्प्लीटली क्लीन संकल्प चाहिए मेडिटेशन करते हुए। तो आज जब आप मेडिटेशन करते हैं, जब आप ध्यान में बैठते हैं, तो परमात्मा तो कहते हैं कि ध्यान में लोग जब बैठते हैं वो चाहते हैं कि कुछ साक्षात्कार हो, लेकिन यहाँ पे साक्षात्कार की बात नहीं है। यहाँ पे बात है कि आप अपने अपने संकल्पों को कितना क्लीन कर पाते हैं। जितना आप अपने संकल्पों को क्लीन करेंगे, थॉट्स को क्लीन करेंगे, उतना ही आपको परमात्मा महसूस होंगे। तो खुशी बढ़ेगी ऑब्वियसली, क्योंकि आपके संकल्प क्लीन हो रहे हैं, पवित्र बन रहे हैं। फिर परमात्मा कहते हैं हेल्दी रहने का साधन फल बताते हैं, और आप बच्चे तो हर सेकंड प्रत्यक्ष फल खाने वाले हो। इसलिए यदि आपसे कोई पूछे कि आपका हाल चाल क्या है, तो बोलो हाल है खुशहाल और चाल है फरिश्तों की। खुशहाल मतलब कि सदा हैप्पी, चाहे दुनिया में कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, आपकी पांच चीज़ें, फाइनेंसेस इधर के उधर हो जाए, रिलेशनशिप्स इधर के उधर हो जाए, आपकी फिजिकल बॉडी की हेल्थ इधर के उधर हो जाए, आप with the help of meditation, जब आप अपने आप को स्वयं को पहचान लेते हैं कि मैं ये शरीर से अलग एक एनर्जी हूँ, एक वाइब्रेशन हूँ, एक क्वांटम फील्ड हूँ, एक मेटाफिजिकल एनर्जी हूँ, तो ऑटोमेटिकली आप डिटैच हो जाते हैं। फिर चाहे दुनिया की सारी चीज़ें, पूरा का पूरा वातावरण चेंज हो जाए, पांच तत्व इधर के उधर हो जाए, आपको असर नहीं होगा। फिर परमात्मा कहते हैं, हाल है खुशहाल और चाल है फरिश्ते की। हम हेल्दी भी हैं, वेल्दी भी हैं, तो हैपी भी हैं। ब्राह्मण कभी उदास हो नहीं सकते, because उनको सारे राज पता चल के, उनको पता चल गया दुनिया में आगे क्या होने वाला है। तो उनको जब सारे राज पता चल जाए, अगर आपको आपके न्यूज़ में आ जाए कि कल ऐसा ऐसा आपके आजू बाजू होने वाला है, तो आप पहले से प्रिपेयर हो जाएंगे। फिर उसमें चाहे नुकसान हो चाहे फ़ायदा हो, आप न्यूट्रल रहेंगे। यही सिखाता है स्पिरिचुअलिटी। यही हम सीखते हैं कि आप न्यूट्रल कैसे रहें। न्यूट्रल का मतलब ये नहीं कि आप अंदर की खुशी को ख़त्म कर दें। न्यूट्रल का मतलब है कि आप हर परिस्थिति में खुश रहें, चाहे वो परिस्थिति कैसी भी हो। बहुत ज़्यादा उमंग उल्लास में भी नहीं आना, बहुत ज़्यादा खुश हो गए कुछ फ़ायदा हो गया तो, और जब नहीं हुआ फ़ायदा तो बहुत सैड हो जाना। दो एक्सट्रीमिटीज़ नहीं, बीच में सदा खुश। तो ये सिखाया जाता है ब्रह्मा कुमारी इसमें। और साथ ही साथ हमारे साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो हर सैटरडे को टाइम हम शिफ्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, 5 बजे से 6:30 बजे के बीच में सेशंस होंगे। एंड हर सेशन में कोई ना कोई नया स्पीकर हम लाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि बहुत ही अनुभवी हैं। उनको आप सुन करके अपने आप को चेंज कर सकते हैं। इसी के साथ ओम शांति।